प्रेस कॉंफेंच जो है जातिगत जन्गन्ना को लेकर के आप लोग सब लोग जान रहे हैं कि हम लोगों की मांग रही है शुरुवात से ही इसी विशेप आज हम लोग करने जा रहे हैं जातिगत जन्गन्ना को लेकर के सदन से लेकर के सडक तक राष्टे जनता दल के सभी लोगों ने संघर्ष किया और बिहार विधान सभाव में एक बार नहीं बलकि दो बार सर्व समती से सभी दल इंक्लूडिंग भारतिय जनता पार्टी भी विधान सभाव से प्रस्ताव दो बारी जो है केंदर सरकार को भेजने का काम किया गया एक बार नहीं बलकि दो बार पिछले मौनसून सत्र में आप सब लोगों ने देखा होगा कि बिना भेद भाव के बिना मत भेद के हम लोगों की मांग थी की भाई जब दो बार बिहार विधान सभाव से पारित हो चुका है जातिकत जनगन्ना को ले करके भले ही मुख्य मंत्री जी की नेतित में सभी बिहार की जितनी भी दल विधान सभा में जिन लोगों ने पारित किया एक कमिटी बना करके प्रधान मंत्री जी से मिलने हम लोग चलें और जातिकत जन्गन्ना की मांग जो रही है उसको जो है उंगली जामा हम लोग पहनाने का काम करें। हम लोग पिछले बार मौन्सून सत्र में हम खुद सभी विपक्षी दलों के साथ चाहें लेफ्ट पार्टियां हों कॉंग्रेस पार्टी हों और जेडी हम सभी जितने नेता थे मुख्यमंत्री जी से जाकर के मिलें और माने मुख्यमंत्री नितीश कुमार जी ने यह प्रधान मंत्री जी से समय मांगेंगे चार तरिकों माने मुख्यमंत्री जी ने पत्र लिख करके प्रधान मंत्री जी से समय मांगा है आज लगबग जो है एक हफ्ता से जादा हो चुका है नेकिन अब तक प्रधान मंत्री द्वारा समय हम लोगों को नहीं मिला हमारी दूसरी ये भी मांग थी कि अगर केंद्र सरकार मना करती है तो राज सरकार जैसे करनाट का राज ने अपने तर्ज पर जातिकत जनगन्ना कराई है उसी तर्ज पे बिहार सरकार भी ऐलान करे कि वो जातिकत जनगन्ना जो है वो कराने का काम करें प्रधान मंत्री जी बंगाल के मुक्ष मंत्री से मिल रहे हैं पंजाब के मुक्ष मंत्री से मिल रहे हैं और लोग सभा के चुनाओं में बिहार ने सबसे ज़ादा 40 में से 49 सीटे जो हैं वो NDA को देने का काम किया यानि लगभग सारी सीटे जिस राज ने NDA सरकार को देने का काम किया उस राज के मुक्ष मंत्री दादर जी नितीश कुमार जी को समय क्यों नहीं दे रहे हैं ये नितीशी समझें लेकिन हम सब लोग चाहते थे कि हम लोग सब लोग जाए आप तो विलम हो रहा है अभी कुछ दिन पहले जो है पार्लेमेंट पे भी एक सवाल पूछा गया जहां केंद्र सरकार ने जवाब दिया है जातिगत जन्गन्ना को ले करके ये श्री विशंबर प्रशाद निशाद जी ने जो MP है यूप से आते हैं उन्होंने सवाल पूछा पार्लेमेंट पे इस पे साफ तोर पे केंद्र सरकार ने जवाब दिया ने जवाब दिया खे नौट जाइए नौट तो खार्शाद ना पार्शाद प्रशाद पार्लेमेंट सदन में कि आफ्टर इंडिपैंड जो है पॉलिशी के चक्र में हम जो है कास सेंसे जो है वो नहीं कर सकते अगर आप देखेंगे तो लोग सवा में एक और सवाल पूछा गया जितने पिछड़े हैं दलित हैं उनके बैकलॉग के सवाल पर ये लगभग जो है 50% उनका बैकलॉग जो है वो खाली है जातिकत जनगर्णा जब हम कराने की मांग करते हैं तो ऐसा नहीं है कि हम जात पात की राजिती कर रहे हैं आप समझे कि ये पिछड़े पन का जो बिमारी है जो गरीबी की जो बिमारी है पिछड़े पन की जो बिमारी है जो अंतिम पैदान पे जो सुसाइटी समाज हमारा खड़ा है ये उसकी उन्नती और उत्थान के लिए आपको सहीं में आपको जानना पड़ेगा किसी भी बिमारी का इलाज करने के लिए आपको बिमारी का पता करना पड़ेगा तो ये जो कास सेंसेज है जब तक ये नहीं पता चलेगा कि किसकी कितनी संख्या है कौन जो है भीक मांगने वाला है कौन जो है ठेला चलाने वाला है कौन जो है नाला साफ करने वाला है कौन जो है एक कमड़े में जिसका पुरा पड़िवार बसर करता है यह जब तक हम लोगों को नहीं पता चलेगा किसके पड़िवार के लोग 51% जो है देहारी मजदूर है तब तक हम उनके विकास के लिए उसके उत्थान के लिए हम कोई भी बजट से कोई बी अलग से अलोकेट करके बजट प्रोविजन करके अलग से कोई योजना नहीं बना स तो आपको यह बिमारी का पता चलना चाहिए उसी का एक mechanism है कि आप जो है जातिगत जनगना जो है वो करा है अभी भी आप लोग देखते होंगे कितनी बड़ी संख्या है गरीबों की आखर ये लोग हैं कौन कहां से आते हैं कौन है आधन्य लालू जी शरत जी मुलायम सिं लेक हम लोगों की मांग और कарने कि जो मांग पार्लेमेंट में लोगों न किया था वही लेकिं कि पपलिसाइज कि हम लोगों की मांग ये कि भ等等 गाना हो और उसको कुब्लिक डोमेन में एक हाए ह और मान्य मुख मंत्री जी लगतार जो है समय मांग रहे हैं परधान मंत्री जी से समय मिलनी रहा तो आज हमने भी परधान मंत्री जी को एक चिठी जो है वो लिखने का काम किया है यह चिठी जो है आप लोगों को मुबायल में जो हैं हम पॉचवा देंगे आप लोग उसमें सारी चीजें जो हैं परसकते हैं देख सकते हैं लेकिन हमको यह उमीद और आशा है कि कहीना कहीं से हम लोगों की जो ये लड़ाई जो है जो मांग जो है जो देश हित में है राज हित में है जण हित में है इस पे कि कि दोनों जगें इंडिया की सरकार है डबल इंडिन की सरकार है चाहे केंदर में हो राज में हो करना इन ही लोगों को है इसलिए हम बिना भेद भाव के आदर्दे मुक्ष मंत्री जी से जा करके उनके कक्ष में बिहार विधान सभा के सभी निता विरूधि दल जित्रे लोग हैं सब लोगों के साथ जाकर कि मिले कि भहिया आप समय लीजिए आपके निद्वत में हम लोग चलेंगे तो कहीं ना कहीं से अगर एक हफ्टे से समय नहीं मिल रहा है तो कही ना कहीं से यह मुख्यमंत्री जी का अपमान है क्योंकि प्रधानमच्ची जी का हम ट्वीट हंडल देखते हैं तो लगतार औरों से मिलने का समय है लेकि नितने महतपून इशू पर अगर उनको नितीश कुमार जी को पूरे बिहार विधान सवा के जितने दल हैं उनके नेताओं का एक डेलिगेशन मिलना चाहता है अगर नहीं मिल पा रहें तो कहीं ना कहीं से जो है यह जादा हम नहीं बता सकते लेकिन अब तक तो समय मिल जाना चाही तो इसमें हम चिट्थी लिख करके उनसे ने फिर से हमने अपील की है गुहार की है कि भाई यह जो समय जो है यह हम लोगों को मिलना चाहिए और आप लोग सब लोग जान रहे हैं कि आधरने लालुजी लगतार कई बार एक बार नहीं कई बार सरकों पर भी उतर करके जातिकर जंगर्णा की जो है वह मांग उन्होंने की थी और इसकी शुरुवा करें और ये जब जाक्तिकत जन्गन्ना होगी तो लोगों के लिए अलग से योजना बनेगी जो पिछड़े हैं जो गड़ीबी से जूज रहे हैं उन समाज के लिए उसके उन्नती के लिए उत्थान के लिए वैसे समाज के लिए कई बार जो है नौकरियां भी बढ़ेंगी लोगों को नौकरी भी मिलेगी आर्थिक स्तिती भी उनका सुधार होगा गड़ीबी से भी उभार पाएंगे तो ये काफी इंपोर्टेंट है केवल बिहार के लिए नहीं बलकि पूरे देश भर के लिए अभी कोई भी बिल बना दे कोई भी बिल पास कर दे राज सरकार प है कि राज्यों पर छोड़ दिया कि किस जाती को जो है ओबी सी में लाना है लेकिन इससे अगर आप ला रहे हैं अगर एक कमड़ा केवल चार लोगों के लिए बना है आप उसमें पंदरा लोगों को डाल रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि कमड़े को भी बढ़ाना तो हमारी मांग है कि इस संक्या जो 27% का है उसको भी बढ़ाने की जरूरत है साथ ही साथ जो बैक लॉग जो रहा है उस बैक लॉग को भी भढ़ने की जरूरत है जो हमारा अधिकार बनता है हक बनता है आखिर खाली है तो इसका नुकसान तो होई रहे है इस नुकसान का भ असल में ये काम सबसे मंदारी से अगर हम बताएं तो ये तभी सफल हो पाएगा जब जातिगत जंगन्ना हो पाईगा जब असली पिक्चर आपके सामने आएगा तभी जो है चीजे सफल हो सकती है वरना कितने भी कानून बना दिया जाए उससे कोई फ़र्क परने वाला ने तो इसलिए अगर आप लोगों को कोई इस विशे में क्योंकि ये विशे प्रैस कॉंफेंच जो है जाकितिगर जन्गना को लेकर के इस विशे में अगर आप लोगों को कोई भी प्रश्ण अगर पूछना है तो आप लोग जो है पूछ सकते हैं नहीं आप देखी ना बोलने से क्या फ़र्क परता है सदन में तो भारती जन्ता पार्टी ने सर्व समती से पास किया ना एक बार नहीं दो बार है तो हम तो उसी चीज़ को हम बोल रहे हैं कि भाई जब सर्व समती से जब पास होई गया है प्रस्ताव हम लोगों ने भेजी दिया है तो प्रधान मंत्री जी से मिल करके बता दे भाई अगर सुनवाई नहीं होती है अगर प्रधान मंत्री जी मना कर देते तो उसके बाद तो कोई उपाय बसता नहीं है उसके बाद तो यहीं हुपाय बचेगा हम तो सबसे मांग करेंगे सबी दलो से कि जनतर मंतर पर चल करके बैठ जाया जाए तो नहीं तो राज सरकार जो है करनाटका सरकार ने जिस परकार से मुख्यमंत्री जी को जनकारी थी नहीं उन्होंने का कि हम आपी का सुनकर के करनाटका का हम मंगाए हैं स्टडी कर रहे हैं इसमें भी मुखमंत्री जी को जो भी documentation के लिए अगर जो भी करनाटका में जैसे उन लोगों ने कराया है जो भी इसके लिए जरूरत होगी वो भी हम उपलब्द कराने के लिए टायार। लेकिन इसमें तो निर्णाय मुख मंत्री जी को लेना है कि बिहार विधान सभा अगर दो बार पारित करता है तो क्या हैं यहने यत रहेगी बिहार विधान सभा के। अगर प्रधान मंत्री जी मिलने का समय तक नहीं देते हैं तो आप समझ जाएए जो NDA के पार्टनर है और हमको लगता है कि पूरे उत्तर विहार में सबसे बड़े अगर कोई पार्टनर है NDA के तो वो नितीश कुमार जी है और नितीश कुमार जी की ऐसी अगर बैजती होग जो सबसे अनुभवी मुख्यमंतरी हैं, उनसे मिलने का समय प्रधान मंतरी जी नहीं दे रहे हैं, उनके साथ सारा बिहार विधान सबा का डेलेगेशन को मिलने का समय नहीं दे रहे हैं, तो आप समझ जाएए कि नितीश कुमार जी की क्या पूछ है के इंदर सकार, आप आप देखे नाप प्रधान मंत्री जी का एक बाद ट्विटर हांडेल आप देखें जो हर किसी से मिल रहे हैं ये चार तारीक से लगतार मुख्रमंत्री जी समय मांग रहे हैं लिखा भी गया है चिट्थी भी लिखा गया कौन-कौन लोग जाएंगे इसका भी नाम भेज दिया गया है फिर भी अगर समय नहीं मिल रहा है एक होता ना कि भाई फलना तारीक को मिलेंगे वो भी तो नहीं बताया गया कि एक महिने बाद मिलेंगे या 10 दिन बाद मिलेंगे या 15 दिन बाद मिलेंगे ये तक अब तक सु जाहिर सी बात है अगर बिहार विधान सभा से कोईची सर्व समती सर्व दलिय पास हुआ है तो जाहिर सी बात है हम तो बैठेंगे बैठेंगे सब लोगों को बैठेंगे ने देखे किसान आंदोलन को लेकर के किसानों की मांग को लेकर के कुछ लोगों ने जो है अपनी मांग को मजबूती के साथ रखने की कोशिश की और किसानों का तो एक मांग तो बड़ा जाइज है भाई कि MSP तो होना ही चाहिए और अब तक जो है उस पर कोई कारवाई या सुनवाई नहीं होती है तो लोगों का सब्र तो तूटेगा ना भाई लोग जो जन प्रतिनिधी जो लोग चुन करके आते हैं जिनको जनता भेशती है उनसे तो जनता सवाल करेगी ना जब उन जन प्रतिनिधी का मान सम्मान उनकी बात नहीं सुनी जाएगी तो इस तरह की चीज़े होती है को पहली बार नहीं पहले भी पूर में भी हुई है लेकिन यह सरकार की जिमेवारी बनती है कि इस चीज़ को सौट आउट कैसे किया आप कम से कम किसानों से बात तो कीजिए उनको भरोसा तो दिलाई को बाहर के किसान थोनी ना आपी के देश के किसान है अन्न दाता है उन्हीं के बदलत हम लोग जो है पेड़ भरते हैं अगर जो पेड़ आप जिस जो वेक्ति जो लोग आपका पेड़ भरते हैं आप उसका नहीं सुन रहे तो आप तो किसी का नह लोग भ्रहम फ्हलाने की बात करने हैं तो भाई सर्व शम्रती से बीजेपी के लोगों क्यों पास किया सदन में एक बार ने दो बार पास किया ना भाई भाजपा के लोगों ने सर्व समयती से ना पास हुआ तो कौन सी बात सही है और तो बीजेपी के लोगी बताएं अब इस पर हमको ज़्यादा जनकारी नहीं है अब इसी विशे में हम सोचेते हैं प्रेस कॉन्फरेंस रखेंगे बाकि आज तो आज तो हमारा प्रेस कॉन्फरेंस इस विशे पर है और कोई कहीं कोई नराज नहीं है सब ठीक है